हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम इंग्लिश का 38 चैप्टर करेंगे जिसका नाम है द मैजिक केटल। ये मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा हिंदी में, ठीक है? लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिले। और इस वीडियो से पहले मैंने बाकी चैप्टर्स दे दिया, अगर आपने नहीं देखा तो देख लो। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में मैंने एक लिंक दिया, उस पर आप क्लिक करोगे तो आपको हमारे सारे वीडियोज़ मिल जाएँगे, ठीक है? तो चलो अभी स्टार्ट करते हैं। देखो यहाँ पे क्या है, द मैजिक केटल। मैजिक मतलब बच्चों जादुई, केटल मतलब केतली, मतलब कि एक जादुई केतली। देखते हैं इसके बारे में क्या है। A tanuki is a small furry dog like animal found in Japan. Tanuki मतलब एक जानवर का नाम है बच्चों, स्मॉल मतलब छोटा, फरी मतलब बच्चों बालों वाला, डॉग लाइक मतलब बच्चों कुत्ते जैसा, एनिमल मतलब जानवर, फाउंड मतलब बच्चों ढूंढना या तो पाया जाना। जापान ये एक जगह का नाम है, ठीक है, एक कंट्री, एक देश है ये। क्या बोला है कि तानुकी एक छोटा सा बालों वाला कुत्ते जैसा दिखने वाला जानवर है जो जापान में पाया जाता है। देखो बच्चों वो जानवर ऐसा दिखता है, यहाँ पे देखो आपको दिखा है, वो ऐसा ही जानवर दिखता है। ओके, आगे चलो, आगे देखते हैं क्या है। There are many imaginary stories about this playful little animal. Many मतलब बच्चों आप बोल सकते हो बहुत, इमेजिनरी मतलब बच्चों काल्पनिक, स्टोरीज मतलब कहानी, प्लेफुल मतलब बच्चों चंचल, लिटिल मतलब छोटा, एनिमल मतलब जानवर। यहाँ पे क्या बोला है, मतलब कि ये जो छोटा सा जो ये जान चंचल जानवर है, इसके बारे में बहुत सारी काल्पनिक कहानियाँ हैं। It is believed in the stories that a tanuki can take the shape of anything और एनी एनिमल। बिलीव मतलब बच्चों आप बोल सकते हो माना जाना या तो विश्वास करना, स्टोरीज मतलब कहानी, टेक मतलब बच्चों लेना, शेप मतलब आकार, एनीथिंग मतलब बच्चों कोई भी चीज, एनी एनिमल मतलब बच्चों कोई भी जानवर, एनिमल मतलब जानवर। यहाँ पे क्या बोल रहा है, क्या बोल रहे हैं कि कहानियों में ये माना जाता है कि जो तानुकी जानवर है ये कोई भी आकार ले सकता है और कोई भी जानवर बन सकता है। देखो इस ये तानुकी को बोला है कि कोई भी आकार, कोई भी जानवर बन सकता है, कोई भी आकार ले सकता है, ऐसे कहानियों में माना जाता है, ठीक है। आगे देखते हैं क्या है। Here is a story about a tanuki and a peddler called Jimu. Here मतलब बच्चों यहाँ, स्टोरी मतलब कहानी, अबाउट मतलब बच्चों बारे में, पेडलर मतलब बच्चों जो, जो इंसान घूम घूम कर सामान बेचता हो उसको हम पेडलर बोलते हैं। यहाँ पे क्या बोला है कि यहाँ पे एक कहानी है तानुकी और एक पेडलर के बारे में, मतलब एक ऐसा इंसान जो घूम घूम कर सामान बेचता हो जिसका नाम जिमू है, उसके बारे में और तानुकी के बारे में यहाँ पे आपको एक कहानी बताई गई है। देखते क्या है। Once in the country of Japan there lived an old man. Once मतलब बच्चों एक बार, कंट्री मतलब देश, जापान मतलब बच्चों एक देश का नाम है ये, लिव मतलब बच्चों रहना, ओल्ड मतलब बच्चों बूढ़ा, मैन मतलब आदमी। क्या बोला है कि एक समय जा, जो जापान देश है यहाँ पे एक बूढ़ा आदमी रहता था। He lived in beautiful house high up in the mountains. Live मतलब बच्चों रहना, ब्यूटीफुल मतलब बच्चों सुंदर, हाउस मतलब घर, हाई मतलब बच्चों ऊँचा, माउंटेन मतलब पहाड़। क्या बोला यहाँ पे कि वो एक बहुत ही सुंदर घर में रहता था जो पहाड़ के ऊपर बना हुआ था। He was proud of his house with its white straw mats and pretty papered wall.
प्राउड मतलब बच्चों आप बोल सकते हो गर्व, हाउस मतलब घर, व्हाइट मतलब बच्चों सफ़ेद, स्ट्रॉ मैट्स मतलब बच्चों आप बोल सकते हो जो घास की जो चटाई रहती है वो, प्रिटी मतलब बच्चों सुंदर, पेपर मतलब बच्चों कागज़, वॉल मतलब दीवार। मतलब बच्चों वो जो बूढ़ा आदमी था उसे उसे अपने घर पे बहुत ज़्यादा गर्व था, उसे अपना घर बहुत ज़्यादा अच्छा लगता था और उसके घर में एक सफ़ेद कलर की चटाई थी जो घास से बनी हुई थी और उसकी जो दीवार थी वो एक बहुत ही ज़्यादा सुंदर कागज़ की थी। In warm weather he slid back the walls to let the smell of the trees and flowers come in. Warm मतलब बच्चों गर्म, वेदर मतलब मौसम, स्लिड मतलब बच्चों आप बोल सकते हो गिराना, बैक मतलब वापस, वॉल मतलब दीवार, स्मेल मतलब बच्चों आप बोल सकते हो सुगंध, ट्री मतलब बच्चों पेड़, फ्लावर मतलब फूल, कम मतलब बच्चों आना, इन मतलब अंदर। यहाँ पे क्या बोला है कि वो जो बूढ़ा आदमी था वो क्या करता था, जब गर्म मौसम रहता था तो अपनी जो दीवार थी पेपर की उसको नीचे कर देता था ताकि जो पेड़ है और जो फूल है ये सब की सुगंध अंदर आए, ठीक है, स्मेल अंदर आए। आगे क्या देखो, one day he was standing looking at the mountain opposite when he heard a kind of rumbling noise in the room behind him. One day मतलब बच्चों एक दिन, वन मतलब एक, डे मतलब दिन, स्टैंडिंग मतलब बच्चों खड़े रहना, लुकिंग मतलब देखना, माउंटेन मतलब पहाड़, अपोजिट मतलब बच्चों उल्टी उल्टे साइड, उल्टी ओर, व्हेन मतलब बच्चों अपोजिट मतलब बच्चों उल्टा, व्हेन मतलब जो जब, हर्ड मतलब बच्चों सुनना, रंबलिंग मतलब बच्चों बोल सकते हो गहरी नॉइज मतलब आवाज, रूम मतलब कमरा, बिहाइंड मतलब पीछे। क्या बोला यहाँ पे कि एक दिन वो खड़ा होकर पहाड़ के उल्टे तरफ देख रहा था, तभी उसने एक आवाज कमरे में सुनी, बहुत गहरी आवाज सुनी कमरे में अपने पीछे। He turned around and saw a rusty old iron kettle in a corner. Turn मतलब जो घूमना, सॉ मतलब जो देखना, रस्टी मतलब जो आप बोल सकते हो जंक लगा हुआ, ओल्ड मतलब जो पुराना, आयरन केटल मतलब बच्चों लोहे की केतली, कॉर्नर मतलब कोना। क्या बोले यहाँ पे कि वो घूमा और उसने वो घूम कर देखा कि क्या देखा उसने, एक बहुत ही पुरानी जंक लगी हुई अ, लोहे की केतली एक कोने में पड़ी हुई थी। How the kettle got there the old man did not know, but he picked it up and looked at it over carefully. How मतलब बच्चों कैसे, केटल मतलब केतली, ओल्ड मैन मतलब बच्चों बूढ़ा आदमी, नो मतलब जानना, पिक मतलब बच्चों उठाना, लुक मतलब देखना, केयरफुली मतलब ध्यान से। क्या बोला है यहाँ पे कि वो वहाँ पर कैसे आई ये बूढ़े आदमी को नहीं पता था, लेकिन वो उसे उठाकर उसको ध्यान से देखने लगा। आगे देखो क्या है, that's a piece of luck he said smiling to himself, my old kettle was getting worn out and this looks like a good kettle. Piece मतलब बच्चों आप बोल सकते हो टुकड़ा, लक मतलब बच्चों आप बोल सकते हो भाग्य, सेड मतलब बच्चों बोलना, स्माइलिंग मतलब बच्चों हंसना, हिमसेल्फ मतलब बच्चों खुद, खुद, ओल्ड मतलब बच्चों पुरानी, केटल मतलब केतली, वॉर्न मतलब बच्चों आप बोल सकते हो बोल सकते हो कि अ, पुराना, लुक्स मतलब बच्चों दिखना, गुड मतलब अच्छा, केटल मतलब केतली। यहाँ पे क्या बोला है कि वो सोचा कि क्या मेरा अच्छा मे, मेरा भाग्य कितना अच्छा है। वो हँसते हुए खुद से बोला क्योंकि उसकी जो पुरानी केतली थी वो अ, खराब हो चुकी थी और जो ये केतली उसे रूम में मिली थी कमरे में वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी दिख रही थी। He filled the new kettle with water and put it on the fire. Fill मतलब बच्चों भरना, न्यू मतलब नया, केटल मतलब केतली, वाटर मतलब पानी, पुट मतलब बच्चों रखना, फायर मतलब आग। क्या बोला यहाँ पे कि उसने वो नई केतली में पानी भर कर रखा और उसे आग पर रख दिया। As soon as the water in the kettle began to get warm, a strange thing happened. As soon as मतलब बच्चों जैसे ही, वाटर मतलब पानी, केटल मतलब केतली, बिगन मतलब बच्चों शुरू, वार्म मतलब गर्म, स्ट्रेंज मतलब बच्चों अजीब, थिंग मतलब चीज, हैपन मतलब होना। क्या बोला है कि जैसे ही वो जो पानी केतली में था वो गर्म होना शुरू किया, एक बहुत ही अजीब चीज हुई। वो कौन सी अजीब चीज थी देखते हैं। The man thought he must be dreaming. मैंने मतलब जो आदमी, थॉट मतलब सोचना, ड्रीमिंग मतलब जो सपना देखना। क्या बोले यहाँ पे कि वो आदमी ने, जो बूढ़ा आदमी था, वो सोचा कि मैं सपना देख रहा हूँ। The handle of the kettle slowly changed its shape and became a head. Handle मतलब बच्चों जो हम पकड़ने का जो हिस्सा रहता है वो देखो यहाँ पे, ये देखो ये हैंडल है, इसको हैंडल बोलते हैं, ठीक है। केटल मतलब बच्चों केतली, स्लोली मतलब बच्चों धीरे, चेंज मतलब बच्चों बदलना, शेप मतलब आकार, बिकेम मतलब होना, हेड मतलब बच्चों सर। यहाँ पे क्या बोला है बच्चों कि जो हैंडल था ये केटल का, ये जो केतली का हैंडल था वो बदलकर, वो अपना आकार बदलकर एक सर में बदल गया। किसके सर में? ये जानवर के सर में, तानुकी के, ठीक है। आगे देखो क्या है, आगे आपको the spout grew into a tail. Spout मतलब बच्चों देखो स्पाउट क्या रहता है, जहाँ से केतली से हम कुछ चाय ये सब जो निकलती है ना उसको स्पाउट बोलते हैं। टेल मतलब पूंछ। क्या बोला है कि जो स्पाउट था केतली का, जहाँ से हम चाय ये सब निकालते हैं या पानी, वो बदलकर वो बढ़कर एक पूंछ बन गया। Out of the body of the kettle sprang four paws. Out मतलब बच्चों आप बोल सकते हो बाहर, बॉडी मतलब बच्चों शरीर, केटल मतलब केतली, स्प्रेंग मतलब बच्चों आप बोल सकते हो उछलकर बाहर आना, पॉज मतलब पैर आप बोल सकते हो, फोर मतलब चार। और क्या बोला है कि जो केतली थी उसका जो केतली था, केतली की जो बॉडी था, जो केतली का शेप था, उसके अंदर से चार पैर उछलकर बाहर आए। देखो इस तरीके से, पहले देखो सर आया, फिर पूंछ बनी, फिर ऐसे चार पैर बाहर आए। देखो ये दो पैर है, दो पैर पीछे है, ऐसे हुआ, ठीक है। आगे देखते क्या है।
In a few minute the man was watching not a kettle but a tanuki. Few मतलब बच्चों कुछ, मैन मतलब बच्चों आदमी, वॉचिंग मतलब देखना, केटल मतलब केतली, बट मतलब लेकिन। क्या बोला यहाँ पे कि कुछ ही समय बाद, कुछ ही मिनट बाद जो आदमी था वो अब एक केतली को नहीं एक तानुकी तानुकी को देख रहा था। जो केतली ये बन चुकी थी, अब आदमी इसे देख रहा था, ना कि एक केतली को देख रहा था। ओके, आगे देखते क्या है। The tanuki jumped off the fire and bounded about the room like like a kitten. Jump मतलब बच्चों कूदना, फायर मतलब आग, बाउंडेड मतलब बच्चों आप बोल सकते हो घूमना, रूम मतलब बच्चों कमरा, किटन मतलब बच्चों बिल्ली का बच्चा। क्या बोला यहाँ पे, जो तानुकी था वो आग आग से कूद कर निकल गया और पूरे रूम में एक बिल्ली के बच्चे की तरह घूमने लगा। It ran up the pretty papered walls and even across the ceiling. Ran मतलब बच्चों दौड़ना, प्रीटी मतलब बच्चों सुंदर, पेपर वॉल में वॉल मतलब बच्चों जो कागज की दीवार जिसे हम बोलते हैं, सीलिंग मतलब बच्चों आप बोल सकते हो छत। यहाँ पे क्या बोला है कि वो जो था जो ये तानुकी था, वो जो पेपर की जो दीवार थी उस पे दौड़ने लगा और सीलिंग पे मतलब छत पे भी दौड़ने लगा। The old man could not catch it. Old मतलब बच्चों बूढ़ा, मैन मतलब आदमी, कैच मतलब पकड़ना। क्या बोला है कि जो बूढ़ा आदमी था वो उसे पकड़ नहीं सक पाया। He called his neighbour for help. Call मतलब बच्चों बुलाना, नेबर मतलब बच्चों पड़ोसी, हेल्प मतलब मदद। क्या बोला यहाँ पे कि वो उसने क्या किया, उसने अपने पड़ोसी को मदद के लिए बुलाया। Somehow they caught the tanuki and shut it up in a wooden chest. Somehow मतलब बच्चों कैसे भी, कॉट मतलब पकड़ना, शट मतलब बच्चों बंद करना, वुडन मतलब बच्चों लकड़ी, चेस्ट मतलब आप बोल सकते हो बक्सा, ठीक है। यहाँ पे क्या बोला है कि कैसे भी वो उन लोगों ने तानुकी को पकड़ा और एक बक्से में बंद कर दिया। Running after the tanuki had made them both very tired. Running after the tanuki had made them both very tired. Running मतलब बच्चों दौड़ना, आफ्टर मतलब जो अब उसके बाद में तो पीछे, तानुकी मतलब बच्चों ये जानवर है, इसको तानुकी बोलते हैं। मेड मतलब बच्चों बना बनाना, बोथ मतलब दोनों, टायर्ड मतलब बच्चों आप बोल सकते हो थक थकावट या मतलब बच्चों तानुकी के पीछे दौड़ने की वजह से जो बूढ़ा आदमी था और जो उसका पड़ोसी था वो दोनों एकदम थक चुके थे। They sat down on the mat to rest. Sat मतलब बच्चों बैठना, डाउन मतलब नीचे, मैट मतलब चटाई, रेस्ट मतलब आराम। क्या बोला है कि वो दोनों चटाई पर बैठ गए आराम करने के लिए, ठीक है। आगे देखते क्या है। यहाँ पे देखो अभी यहाँ पे क्या है, What shall I do with this naughty animal? I don't want to keep it in the house, said the old man. What मतलब बच्चों क्या, डू मतलब बच्चों करना, नॉटी मतलब शरारती, एनिमल मतलब बच्चों जानवर, आई मतलब बच्चों मैं, वांट मतलब बच्चों चाहना, कीप मतलब रखना, हाउस मतलब घर, सेड मतलब बच्चों बोलना, ओल्ड मैन मतलब बूढ़ा आदमी। यहाँ पे क्या बोला है बच्चों कि अब मैं इस शरारती जानवर के साथ क्या करूं, मैं इसे अपने साथ अपने घर में नहीं रखना चाहता हूं, ऐसा ये बूढ़े आदमी ने बोला, ठीक है।
Why don't you sell it off to Jimu the peddler, the neighbour suggested. Why मतलब बच्चों क्यों, सेल मतलब बेचना, पेडलर मतलब बच्चों जो घूम घूम के सामान बेचते हो, नेबर मतलब बच्चों पड़ोसी, सजेस्टेड मतलब बच्चों सलाह देना। अब देखो क्या यहाँ पे बोला है कि क्या क्यों नहीं तुम इसे जिमू को बेच दो जो घूम घूम कर सामान बेचता है, ऐसा पड़ोसी ने इसे सलाह दी ये बूढ़े आदमी को। आगे क्या है देखो, that's a good idea said the old man. Good मतलब बच्चों अच्छा, आइडिया मतलब आप बोल सकते हो विचार, ओल्ड मैन मतलब बूढ़ा आदमी, सेड मतलब बोलना। यहाँ पे क्या है कि क्या बोल रहा है कि ये तो बहुत ही अच्छा आइडिया है, बहुत ही अच्छा विचार है, ऐसा बूढ़े आदमी ने बोला। ठीक है, आगे देखते क्या है। So they sent for Jimu. When he came, the old man went to the chest and lifted the lid very very carefully. Send मतलब बच्चों भेजना, व्हेन मतलब बच्चों जब, केम मतलब बच्चों आना, ओल्ड मैन मतलब बूढ़ा आदमी, वेंट मतलब बच्चों जाना, चेस्ट मतलब बच्चों जो बक्सा है जिसे हम बक्सा बोलते हैं, लिफ्ट मतलब जो उठाना, लिड मतलब ढक्कन, केयरफुली मतलब जो ध्यान से। यहाँ पे क्या बोला है बच्चों कि उन्होंने उ-, उसे जिमू को देने का निश्चय किया और जब वो आदमी आया जिमू, तब बूढ़े आद-, जो बूढ़ा आदमी था वो बक्से के पास गया और बहुत ही ध्यान से उसका ढक्कन ऊपर उठाया। But there was no tanuki inside, only the old rusty kettle the old man had found. But मतलब बच्चों लेकिन, इनसाइड मतलब बच्चों अंदर, ओनली मतलब सिर्फ, ओल्ड मतलब पुराना, रस्टी मतलब बच्चों जंक लगा हुआ, केटल मतलब केतली, ओल्ड मैन मतलब बूढ़ा आदमी, फाउंड मतलब ढूंढना। यहाँ पे क्या बोला है, लेकिन वहाँ पे कोई भी तानुकी नहीं था, मतलब कोई भी जानवर नहीं था अंदर, बल्कि एक पुराना जंक लगा हुआ केतली थी जो बूढ़े आदमी को अपने कमरे में मिली थी। ठीक है, आगे देखो क्या है, he did not know, he did not now want to keep the kettle. Now मतलब बच्चों अभी, वांट मतलब बच्चों चाहना, कीप मतलब रखना, केटल मतलब केतली। क्या बोला है कि वो उस केतली को अब रखना नहीं चाहता था। यहाँ पे देखो ये वो जिमू है जो खरीदने के लिए आया था। ठीक है, अब देखो बूढ़े आदमी ने जब बक्से के अंदर देखा कि उसमें, अ, तानुकी नहीं बल्कि एक, अ, केतली है, तब भी वो उसको अपने पास रखना नहीं चाहता था। आगे देखते क्या हुआ, he gave it away to Jimu without taking any money for it. Gave मतलब बच्चों देना, अवे मतलब बच्चों आप बोल सकते हो दूर, विदाउट मतलब बच्चों बिना, टेकिंग मतलब लेना, मनी मतलब पैसा। यहाँ पे क्या बोला है कि उसने उस केतली को जिमू को दे दिया, ये जिमू को दे दिया, जिमू को दे दिया बूढ़े आदमी ने बिना कोई पैसा लिए। ठीक है, आगे देखो क्या है, Jimu put the kettle in his cloth bag and started off home. Put मतलब बच्चों रखना, केटल मतलब केतली, क्लोथ मतलब बच्चों क्लोथ बैग मतलब बच्चों कपड़े का झोला, कपड़े का बैग। ठीक है, स्टार्टेड मतलब बच्चों शुरू करना, होम मतलब घर। क्या बोला यहाँ पे कि जो जिमू था इसने क्या किया, उस केतली को अपने कपड़े के झोले में रख लिया और अपने घर के लिए रवाना हो गया, घर के, घर के लिए निकल गया। He felt that his bag was getting heavier and heavier on the way. Felt मतलब बच्चों महसूस करना, बैग मतलब बच्चों झोला, गेटिंग मतलब बच्चों आप बोल सकते हो होना, हेवियर मतलब बच्चों भारी, वे मतलब बच्चों रास्ता। क्या बोला है यहाँ पे कि तभी जिमू को महसूस हुआ रास्ते में कि उसका जो झोला था, जो बैग था, वो भारी होते जा रहा है। But he did not put it down. But मतलब बच्चों लेकिन, पुट मतलब रखना, डाउन मतलब नीचे। यहाँ पे क्या हो रहा है, लेकिन जिमू ने झोले को नीचे नहीं रखा, इसने झोले को नीचे नहीं रखा। On reaching home Jimu put the bag away carefully in a corner. Reaching मतलब बच्चों पहुँचना, होम मतलब घर, पुट मतलब बच्चों रखना, बैग मतलब झोला, केयरफुली मतलब बच्चों ध्यान से, कॉर्नर मतलब बच्चों कोना। क्या बोला है कि घर पहुँचने के बाद जिमू ने बहुत ही ध्यान से उस झोले को एक कोने में रखा। At night when Jimu was fast asleep he heard a sudden noise and woke up. Night मतलब बच्चों रात, व्हेन मतलब जब, अस्लीप मतलब बच्चों सोना, नींद में, असलीप मतलब नींद में, हर्ड मतलब सुनना, सडन मतलब बच्चों अचानक, नॉइज मतलब आवाज, वोक अप मतलब बच्चों नींद से जागना, ठीक है, नींद से उठना। यहाँ पे क्या बोला है कि रात के टाइम जब जिमू सो रहा था गहरी नींद में, तभी उसने अचानक एक बहुत ही ज्यादा तेज आवाज सुनी और वो उठ गया। ये जिमू रात को जब सो रहा था तब आवाज आई, तब ये उठ गया। He could not see anything but he thought he heard some noises in the corner. See मतलब बच्चों देखना, एनीथिंग मतलब बच्चों कुछ भी, बट मतलब लेकिन, थॉट मतलब सोचना, हर्ड मतलब बच्चों सुनना, सब मतलब कुछ, नॉइजेज मतलब आवाज, कॉर्नर मतलब कोना। यहाँ पे क्या बोला है कि उसने कुछ भी देखा नहीं, लेकिन वो सोचा कि उसने कुछ तो सुना है कोने से, जो आवाज आ रही थी उसने कोने से सुनी है आवाज, कमरे के एक कोने से। When he lit the lamp he saw that the kettle had turned into a tanuki once again. When मतलब बच्चों जब, लिट मतलब बच्चों जलाना, सॉ मतलब देखना, केटल मतलब केतली, टर्न मतलब बदलना, तानुकी बच्चों वो जानवर का नाम है जो हम देखे हैं, देखो यहाँ पे दिखाया है हमको वो जानवर। वंस मतलब बच्चों एक बार, अगेन मतलब वापिस। यहाँ पे क्या बोला कि जब उसने लैंप को जलाया जिमू ने, तब उसने देखा जो कि वो जो केतली थी वो वापस बदलकर तानुकी में हो गई है। अब वो वापस केतली बदलकर तानुकी बन गई है, ठीक है। It was running around chasing its own tail. Running मतलब बच्चों दौड़ना, राउंड मतलब बच्चों गोल गोल, चेजिंग मतलब बच्चों पीछा करना, ओन मतलब जो खुद, टेल मतलब पूंछ। क्या यहाँ पे बोला है कि वो जो तानुकी था वो खुद की पूंछ का पीछा करते करते जो गोल गोल घूम रहा था। जैसे आपने कभी कोई कुत्ते को देखा होगा अपनी ही पूंछ का ऐसे पीछा करते गोल गोल घूमते रहता है, वैसे तानुकी भी कर रहा था। It ran here and there and jumped and turned some and turned somersault. Ran मतलब बच्चों दौड़ना, हियर मतलब बच्चों यहाँ, देयर मतलब वहाँ, जंप मतलब कूदना, टर्न मतलब बच्चों घूमना, समरसॉल्ट मतलब बच्चों कलाबाजी करना। क्या बोला यहाँ पे कि जो तानुकी था वो यहाँ से वहाँ दौड़ रहा था, कूद रहा था और कलाबाजियाँ कर रहा था। Jimu sat watching the tanuki for a long time, then he fell asleep. Sat मतलब बच्चों बैठना, वॉचिंग मतलब देखना, लॉन्ग टाइम मतलब बच्चों लंबा समय, फेल मतलब बच्चों आप बोल सकते हो फेल अस्लीप मतलब बच्चों नींद में जाना। क्या बोला यहाँ पे कि जिमू बैठकर ये सब तानुकी का इस को ये सब करते हुए देख रहा था बहुत लंबे समय तक और फिर वो सोने चला गया, वो गहरी नींद में चला गया। ठीक है, आगे देखो क्या है।
When he got up in the morning he saw that the tanuki had not run away. When मतलब बच्चों जब, गॉट अप मतलब बच्चों उठना, मॉर्निंग मतलब सुबह, सॉ मतलब देखना, नॉट मतलब बच्चों नहीं, रन मतलब भागना, अवे मतलब दूर। क्या बोला यहाँ पे कि जब जिमू सुबह में उठा तब उसने देखा कि तानुकी वहाँ से भागा नहीं है। The old kettle was still there lying in a corner, he picked it up lovingly. Old मतलब बच्चों पुरानी, केटल मतलब बच्चों केतली, स्टिल मतलब बच्चों अब भी, लाइंग मतलब बच्चों पड़े रहना, कॉर्नर मतलब बच्चों कोना, पिक मतलब बच्चों उठाना, लविंगली मतलब जो प्यार से। यहाँ पे क्या बोला है कि जो जो पुरानी केतली थी वो अभी भी वहाँ पर पड़ी हुई थी एक कोने में और उसने जिमू ने उसे बहुत ही प्यार से उठाया। आगे देखते हैं क्या है। Do you wish to stay with me tanuki he asked. Wish मतलब बच्चों इच्छा, स्टे मतलब रहना, विथ मतलब बच्चों साथ, आस्क मतलब पूछना। यहाँ पे क्या बोला है कि देखो जिमू ने फिर तानुकी से क्या पूछा, क्या तुम मेरे साथ रहने की इच्छा रखते हो, ऐसा जिमू ने तानुकी से पूछा। To his surprise the tanuki answered in a human voice, I will stay with you and make you very rich. Surprise मतलब बच्चों आश्चर्यचकित, आंसर मतलब बच्चों जवाब देना, ह्यूमन मतलब बच्चों इंसान, वॉइस मतलब आवाज, स्टे मतलब बच्चों रहना, विथ मतलब साथ, मेक मतलब बनाना, वेरी रिच मतलब बच्चों बहुत अमीर। यहाँ पे क्या बोला है बच्चों कि बहुत ही सरप्राइजिंगली जो तानुकी था उसने एक इंसान के आवाज में जवाब दिया कि मैं तुम्हारे साथ रहूँगा और मैं तुम्हें बहुत ही ज्यादा अमीर बना दूँगा। आगे क्या है देखो, you can show me around, people will give a lot of money to see a kettle turn into a tanuki and dance. Show मतलब बच्चों दिखाना, अराउंड मतलब बच्चों आप बोल सकते हो आसपास, आजू बाजू, पीपल मतलब लोग, गिव मतलब देना, मनी मतलब पैसा, सी मतलब देखना, केटल मतलब केतली, टर्न मतलब बदलना, डांस मतलब नाचना। देखो तानुकी ने क्या बोला कि तुम मुझे आसपास दिखा सकते हो, क्योंकि जब लोग देखेंगे कि एक केतली एक केतली बदलकर तानुकी में बन जाती है और वो डांस कर रही है, तो ये देखकर लोग तुम्हें पैसा देंगे, ऐसा वो बोल रहा है तानुकी जिमू से। ठीक है, आगे क्या है देखो, so that's what they did. Jimu set up a booth with a platform, he put the kettle on the platform. What मतलब बच्चों क्या, डिड मतलब करना, बूथ मतलब बच्चों अब बच्चों छोटी सी दुकान, पुट मतलब रखना, केटल मतलब केतली। क्या बोला यहाँ पे कि उन्होंने ये ये वैसा ही किया, जिमू ने एक छोटी सी दुकान बनाई और उसके प्लेटफॉर्म पे केतली को रख दिया। At his command the kettle turn into a tanuki. Command मतलब बच्चों आप बोल सकते हो कि आज्ञा, ठीक है। केटल मतलब बच्चों केतली, टर्न मतलब बदलना, तानुकी मतलब बच्चों जानवर। देखो ये जानवर को हम तानुकी बोलते हैं, ओके। यहाँ पे क्या बोला है कि जो जिमू था उसके आ, उसके बोलते ही जो केतली थी वो बदलकर तानुकी में बन जाती थी। At Jimu's command the kettle the little furry animal would then walk, run, jump, leap, turn, somersault और डांस।
कमांड मतलब बच्चों अब बोल सकते हो आज्ञा, लिटिल मतलब छोटा, फरी मतलब बच्चों बालों, बाल वाला, एनिमल मतलब जानवर, वॉक मतलब चलना, रन मतलब दौड़ना, जंप मतलब कूदना, लीप मतलब बच्चों उछलना, टर्न मतलब बदलना, समरसॉल्ट मतलब बच्चों कलाबाजी करना, डांस मतलब नाचना। क्या बोला यहाँ पे कि जिमू के हुक्म पर, जिमू को कहने पर जो छोटा सा ये बालों वाला जानवर था वो चलता था, दौड़ता था, कूदता था, छलांग मारता था और कलाबाजियाँ करता था और नाचता भी था जिमू के कहने पर। People love to see the kettle change into a playful little animal that could do all this. People मतलब बच्चों लोग, लव मतलब बच्चों आप बोल सकते हो पसंद करना, केटल मतलब केतली, चेंज मतलब बदलना, प्लेफुल मतलब बच्चों चंचल, लिटिल मतलब छोटा, एनिमल मतलब जानवर, डू मतलब करना। क्या यहाँ पे बोला है कि लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद था ये देखकर कि एक केतली एक केतली बदलकर एक बहुत ही ज़्यादा चंचल जानवर बन जाती है और ये सब काम करती है। They paid Jimu well to see show. Paid मतलब बच्चों आप बोल सकते हो कि पैसा देना, वेल मतलब बच्चों अच्छा, सी मतलब देखना, शो मतलब कार्यक्रम। यहाँ पे क्या बोला है कि वो लोग जो थे वो जिमू को अच्छा खासा पैसा देखते थे ये कार्यक्रम देखने के लिए। Big crowds of people came to watch the show. Big मतलब बच्चों बड़ा, क्राउड मतलब बच्चों भीड़, पीपल मतलब लोग, केम मतलब आना, वॉच मतलब देखना, शो मतलब कार्यक्रम। क्या बोला यहाँ पे बहुत ही ज्यादा बड़ी भीड़ आती थी ये कार्यक्रम, ये शो देखने के लिए। And the and the dear little Tanuki never disappointed them. Little मतलब छोटा, नेवर मतलब बच्चों कभी नहीं, डिसअपॉइंटेड मतलब बच्चों निराशा। क्या बोला यहाँ पे और जो जो छोटा सा प्यारा सा तानुकी था वो उस भीड़ को कभी भी निराश नहीं करता था। Merrily it danced many dances, the shadow dance, the fan dance, the umbrella dance, it never tired of dancing. Merrily मतलब बच्चों आप बोल सकते हो कि बहुत ही ज्यादा खुशी से, प्यार से। डांस मतलब नाचना, शेडो मतलब बच्चों आप बोल सकते हो छाँव, फैन मतलब पंखा, अम्ब्रेला मतलब बच्चों छाता, नेवर मतलब बच्चों कभी नहीं, टायर्ड मतलब बच्चों थकना, डांसिंग मतलब नाचना। यहाँ पे क्या बोला है कि बहुत ही ज्यादा खुश होकर जो तानुकी था वो बहुत सारे डांस करता था, जैसे कि बच्चों शेडो डांस मतलब जो जिसको हम बोलते हैं छाँव छाँव वाला डांस, नाच जो है, मतलब फैन डांस, पंखे। देखो यहाँ पे आपको सब तस्वीर में दिया है, देखो शेडो डांस, फिर प, पंखे वाला डांस, और देखो फिर अम्ब्रेला के साथ डांस, ये सब अलग अलग तरीके के डांस तानुकी करता था और वो कभी भी थकता नहीं था। ओके, आगे क्या है देखो, soon Jimu had collected lots of and lots of money. Soon मतलब बच्चों जल्द, कलेक्टेड मतलब जमा करना, लॉट्स मतलब बच्चों बहुत सारा, मनी मतलब पैसा। क्या बोला है कि जल्द ही जिमू बहुत सारा पैसा जमा कर लेता है। He had become a very rich man. Become मतलब जो होना, वेरी मतलब बहुत, रिच मैन मतलब जो अमीर आदमी। क्या बोला कि यहाँ पे कि अब वो बहुत ही ज्यादा अमीर आदमी बन चुका था। He said to the Tanuki, dear Tanuki, you have made me very rich, we can both live in comfort now, we can stop the shows if you like.
सेड मतलब बच्चों बोलना, डियर मतलब बच्चों प्यारे, मेड मतलब बच्चों बनाना, रिच मतलब अमीर, वी मतलब बच्चों हम, बोथ मतलब दोनों, लिव मतलब रहना, कंफर्ट मतलब बच्चों आराम, वी मतलब हम, स्टॉप मतलब बच्चों रोकना, शो मतलब कार्यक्रम, लाइक मतलब पसंद। अब देखो जिमू अब तानुकी को क्या बोल रहा है कि अब कि प्यारे तानुकी तुमने मुझे बहुत ही ज्यादा अमीर बना दिया है, अब हम दोनों बहुत ही आराम की जिंदगी जी सकते हैं, अगर हम तुम चाहो तो मैं हम ये कार्यक्रम रोक सकते हैं, हम ये शो रोक सकते हैं, क्योंकि उनके पास बहुत सारा पैसा हो चुका था। आगे क्या है देखो, so they decided to stop the shows. Decide मतलब बच्चों निश्चय करना, स्टॉप मतलब रोकना, शो मतलब कार्यक्रम, मतलब कि अब उन्होंने ये निश्चय किया कि अब वो कार्यक्रम, वो जो शो है वो बंद कर देंगे। But Jimmy did not but Jimu did not forget the old man who had given him the magic kettle. But मतलब बच्चों लेकिन, फॉरगेट मतलब फॉरगेट मतलब बच्चों भूलना, ओल्ड मैन मतलब बच्चों बूढ़ा आदमी, गिवन मतलब देना, मैजिक केटल मतलब बच्चों जादुई केतली। क्या बोला यहाँ पे, लेकिन जो जिमू था वो उस बूढ़े आदमी को नहीं भूला था जिसने उसे ये जादुई केतली दिया था। He gave some of the money to the old man. Gave मतलब बच्चों देना, सम मतलब कुछ, मनी मतलब पैसा, ओल्ड मैन मतलब बूढ़ा आदमी। यहाँ पे क्या बोला है कि उसने कुछ पैसा उस बूढ़े आदमी को दे दिया। All of them lived long and happy lives. Live मतलब बच्चों रहना, लॉन्ग मतलब लंबी, हैप्पी मतलब खुशी, लिव्स मतलब बच्चों गुजार, जिंदगी गुजारना। यहाँ पे क्या बोला है कि ये जब ये जो सब लोग थे इन्होंने बहुत ही एक लंबी और हँसी खुशी जिंदगी गुजारी। Jimu and the old man are no more but you may still come across the magic kettle lying in a corner some lying in a corner somewhere in Japan. Old man मतलब जो बूढ़ा आदमी, मोर मतलब बच्चों ज्यादा, बट मतलब लेकिन, स्टिल मतलब बच्चों अब भी, कम मतलब बच्चों आना, मैजिक मतलब बच्चों जादुई, केटल मतलब केतली, लाइंग मतलब बच्चों पड़े रहना, कॉर्नर मतलब कोना, समवेयर मतलब जो अब बोल सकते हो कहीं, जापान एक देश का नाम है। ठीक है, यहाँ पे क्या बोला है कि जिमू और वो जो बूढ़ा आदमी है अब वो नहीं रहे, अब वो इस दुनिया में नहीं रहे, लेकिन अब भी आप जापान में किसी कोने में इस केतली को पड़ा हुआ देखोगे। ठीक है बच्चों, ये कहानी है, सच में तो ऐसा नहीं होगा, लेकिन कहानी में ऐसा बोल रहे हैं कि अब भी अगर आप जापान में जाओगे तो एक कोने में उस केतली को पड़ा हुआ आप देखोगे। ठीक है, ओके बच्चों, तो यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया, इसके साथ साथ हमारा इंग्लिश का पोर्शन कंप्लीट हो गया है। अब इसके अगले वीडियो में आपको इसके क्वेश्चंस भी मिल जाएँगे। ओके, तो अभी मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.